नमस्कार। आज हम बात करेंगे अलंकारों के विषय में। अलंकार शब्द है, वो अलम तथा कार दो शब्दों के योग से बना है और जिसका सामान्य अर्थ है अलंकृत करने वाला अथवा सुशोभित करने वाला। सामान्य रूप से हम कहें तो काव्य की शोभा बढ़ाने वाले जो धर्म है वो अलंकार कहलाते हैं। और अलंकार दो तरह के होते हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार। कुछ उभय अलंकार भी होते हैं जो हमारे पाठ्यक्रम में नहीं है। हम उन्हीं अलंकारों पर ध्यान केंद्रित करेंगे जो हमारे पाठ्यक्रम में शामिल है। शब्दालंकार अलंकार है, उसमें कविता में जो चमत्कार होता है वो शब्दों में निहित होता है और उन शब्दों के स्थान पर यदि उनका पर्यायवाची रख दिया जाए तो कविता में जो चमत्कार है वो समाप्त हो जाता है। इसीलिए इन्हें हम शब्दालंकार कहते हैं। जबकि अर्थालंकार में जो काव्य में चमत्कार है वो अर्थ में निहित होता है। शब्द के स्थान पर यदि उसका पर्यायवाची शब्द भी रख दिया जाए तो भी चमत्कार बना रहता है। इसीलिए अर्थगत प्रधानता के कारण हम इन्हें अर्थालंकार कहते हैं। सिलेबस में जो अलंकार शामिल है उसमें सबसे पहले हम यमक को लेते हैं और यमक का शाब्दिक अर्थ है दो। अगर यमक का हम अर्थ देखें तो यमक का शाब्दिक अर्थ होता है दो, और इस अलंकार में एक ही आकार समूह वाले शब्दों का श्रवण कम से कम दो बार होना आवश्यक है। अगर हम इसकी परिभाषा दें तो ये कह सकते हैं कि भिन्न भिन्न अर्थ वाले अथवा निरर्थक शब्दों की आवृत्ति जिस अलंकार में होती है या की जाती है उसे यमक अलंकार कहते हैं। याद रखने की दृष्टि से तो हम कहेंगे कि यमक का शाब्दिक अर्थ दो होता है और इसमें किन्हीं शब्दों का कम से कम दो बार सुना जाना आवश्यक है, या किसी शब्द की जिसमें सामान्यतः दो बार उसकी आवृत्ति हो तो वहां यमक अलंकार होगा। और परिभाषा क्या हो जाएगी? भिन्न भिन्न अर्थ वाले अथवा निरर्थक शब्दों की आवृत्ति जिस अलंकार में होती है उसे हम यमक अलंकार कहते हैं। अब यमक अलंकार भी हम सामान्य तौर पे देखें तो अभंग और सैभंग दो इस कोटि में इसको हम रख सकते हैं। अभंग का अर्थ है शब्द की पुनरावृत्ति बिल्कुल उसी रूप में हो जिस रूप में पहले शब्द का आगमन हुआ है। और इसका उदाहरण हम ले सकते हैं जो बड़ा प्रसिद्ध भी है और आसानी से याद रह जाने वाला भी है कि कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, वा खाए बोराए जग, वा पाए बोराए। जैसे कनक कनक शब्द है, कनक शब्द की दो बार आवृत्ति हुई है और ये शब्द अपने उसी स्वरूप में आया है जिस रूप में इसका प्रथम बार आगमन होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ अभंग यमक अलंकार है, लेकिन ये अलंकार एक अलग रूप में भी आता है जहाँ जो प्रथम शब्द है वो टूटकर या विखंडित होकर दूसरे रूप में भी हमारे सामने आता है। जैसे एक सामान्य सी पंक्ति हम पढ़े, नीबल केबल केवल राम। तो यहाँ पहले जो शब्द, जिस शब्द का आगमन हुआ है वो नीबल शब्द है और दूसरा जिस शब्द का आगमन हुआ उसमें से नी हट गया है और केवल बल का आगमन हुआ है। लेकिन बल शब्द का चूँकि यहाँ दो बार आगमन हुआ है, इसलिए यहाँ कौन सा अलंकार हो जाएगा? यमक, क्योंकि यमक का शाब्दिक अर्थ क्या है? दो। तो पूरे पद में जहाँ कहीं भी शब्दों की आवृत्ति होती है, हम मान सकते हैं कि वहाँ यमक अलंकार होता है। दूसरा अलंकार हम ले सकते हैं श्लेष, ठीक है। और श्लेष अलंकार की परिभाषा हम इस तरीके से दे सकते हैं, समझने के लिए तो हम ये कह सकते हैं कि श्लिष्ट पदों के प्रयोग द्वारा जहाँ अनेक अर्थों का अभिधान होता है वहाँ श्लेष अलंकार होता है। श्लिष्ट पदों के प्रयोग द्वारा जहाँ अनेक अर्थों का अभिधान होता है वहाँ श्लेष अलंकार होता है। श्लेष शब्द श्लिष्ट धातु से निष्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ होता है सटा हुआ, चिपका हुआ या मिला हुआ। जहाँ कविता में एक ही शब्द में अनेक अर्थ चिपके हुए होते हैं उसे श्लिष्ट पद कहते हैं। और ऐसे शब्द का आगमन जहाँ कविता में होता है वहाँ कौन सा अलंकार होगा? श्लेष। अर्थात जहाँ श्लिष्ट पदों के प्रयोग द्वारा अनेक अर्थों का अभिधान किया जाए वहाँ कौन सा अलंकार माना जाएगा? श्लेष अलंकार माना जाएगा। और ये कौन सा अलंकार है? शब्दालंकार। क्योंकि यहाँ उसका अगर पर्यायवाची शब्द हम रख देंगे तो वो क्या हो जाएगा? जो कविता में जो चमत्कार है वो चमत्कार समाप्त हो जाएगा। श्लेष अलंकार को भी हम यमक अलंकार की तरह अभंग और सभंग दो कोटियों में रख सकते हैं। जैसे पहला उदाहरण बड़ा प्रसिद्ध भी है और सबका सुना हुआ है, तो उसी उदाहरण को हम रखेंगे कि रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानस चून। यद्यपि इसमें यमक अलंकार भी है क्योंकि पानी शब्द का तीन बार प्रयोग हुआ है, लेकिन ये जो अलंकार है वो श्लेष अलंकार के रूप में जाना जाता है क्योंकि पानी गए न उबरे मोती मानस चून। यहाँ पानी शब्द है, उस पानी शब्द की अन्विति मोती, मानुस और चून के साथ जब हम करते हैं तो वो तीन अलग अलग अर्थों का अभिधान करवाता हुआ हमें दिखाई देता है। जैसे मोती के साथ अगर हम पानी शब्द की अन्विति करते हैं, उसका जोड़ते हैं, तो पानी का अर्थ क्या हो जाएगा? आब या चमक। ठीक है। मानुस के साथ अगर इस शब्द को हम समन्वित करते हैं, जोड़ते हैं, तो इसका अर्थ क्या हो जाएगा? इज्जत से हो जाएगा, आबरू से हो जाएगा, और चून के साथ इसका अर्थ जल हो जाएगा। तो यहाँ जो पानी शब्द है वो न केवल एक शब्द है बल्कि श्लिष्ट पद के रूप में हमारे सामने आता है और उसके साथ कई सारे अर्थ मिले हुए, सटे हुए या चिपके हुए हैं, और इसीलिए यहाँ क्या अर्थ हो जाएगा इसका, ये कौन सा अलंकार हो जाएगा? श्लेष। अब सैभंग का उदाहरण भी हम देखें तो हम ले सकते हैं कि चरण धरत चिंता करत, भावे नींद न शोर, सुबरन को ढूंढत फिरत, कवि व्यभिचारी और चोर। तो यहाँ सुबरन शब्द है वो क्या हो गया? श्लेष हो गया। और सुबरन के अर्थ अगर हम कवि के साथ जोड़ेंगे तो सुबरन का अर्थ क्या हो जाएगा? सुवर्ण, ठीक है, अर्थात सुंदर अक्षर। व्यभिचारी के साथ सुवर्ण अर्थात सुंदर वर्ण वाली स्त्री, और चोर के साथ सुवर्ण का अर्थ क्या हो जाएगा? स्वर्ण अर्थात सोना। तो एक ही शब्द है वो तीन अलग अलग के साथ जुड़ करके तीन अर्थों का अभिधान हमारे सामने कराता है, इसलिए यहाँ कौन सा अलंकार हो गया? श्लेष अलंकार।